श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि अभी सावन का पवित्र महीना चल रहा है और सावन के इस पवित्र महीने में अधिक मास लगा हुआ है और ये अधिक मास उन्नीस साल के बाद आया है, यानी कि सावन में अधिक मास और इसमें आने वाली जो एकादशी है बहुत ही शुभ कार्य होती है। देखिए, पहली एकादशी तो गई, अब अधिक मास की जो दूसरी एकादशी है जो कि है सावन की perma Ekdashi, ये एकादशी बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है और विशेष संयोग में आई है। देखिए, ये जो perma Ekdashi है ये अधिक मास की है, तो आज 11 अगस्त को भी एकादशी है और कल 12 अगस्त दोनों दिन एकादशी तिथि है, यानी कि आज शुक्रवार की एकादशी है और कल शनिवार की एकादशी है। देखिए, स्क्रीन पर आपको ये तिथियों का चार्ट दिख रहा होगा। कृष्ण पक्ष की एकादशी 11 अगस्त को सुबह पाँच बजकर छः मिनट से प्रारंभ हो जाएगी, जो कि 12 अगस्त को छः बजकर इकतीस मिनट तक रहेगी प्रातःकाल की। लेकिन कल द्वादशी युक्त एकादशी है, तो व्रत आप कल ही करेंगे और उपाय अगर आप करना चाहें आज तो आज भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको उपाय भी कल ही करना है। ध्यान रखना, देखो हमारे यहाँ पर विभिन्न प्रकार की मान्यताएं हैं, तो आपकी मान्यता के अनुसार आपको आज करना है तो आज उपाय कर लीजिए, नहीं तो आप कल तो करना ही है आपको उपाय। बहुत ही प्यारे से उपाय होने वाले हैं, तो 11 और 12 दोनों दिन ही ये उपाय आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए, आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं, बहुत ज़्यादा बीमारियां हैं, आए दिन डॉक्टर के पास जाते रहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के इस पूरे वीडियो में हम बहुत ही प्यारे से चार महा उपाय के बारे में हम बात करेंगे। देखो, tulsi ji की मिट्टी का एक विशेष उपाय है जो कि आपको करना ही करना है, आपके जीवन की सारी परेशानियां दूर हो जाएगी। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि tulsi ji की लकड़ी वाला जो उपाय है, जो कि ये अधिक मास की एकादशी है, इसमें आपको करना है। देखो, हर एकादशी पर करने की ज़रूरत नहीं है, अधिक मास की एकादशी का ही ये उपाय है। क्या करना है, tulsi ji की लकड़ी लेना है और एक लकड़ी, दो लकड़ी, तीन लकड़ी, जितनी आपको लेना है आप ले लें, ठीक है। आप जब tulsi ji की लकड़ी लेंगे तो एक विशेष बात का ध्यान रखना, आज 11 तारीख और कल 12 तारीख, ये दोनों दिन आप tulsi ji को स्पर्श नहीं कर सकते। पुरानी लकड़ियाँ आपके पास हो tulsi ji की तो वो इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना अगर घिरी हुई लकड़ी है ना तो उसका उपयोग कर सकते हो, लेकिन आज आपको tulsi ji को स्पर्श नहीं करना है। 11 और 12 दोनों दिन आपको स्पर्श नहीं करना है, क्योंकि एकादशी के दिन tulsi ji को स्पर्श नहीं किया जाता, ठीक है। अगर आपके पास लकड़ी अवेलेबल हो, अगर आपको मिल जाती हो तो आप ये उपाय कर सकते हैं, नहीं तो आप ये उपाय मत करना। क्या करना है समझना, एक तो छोटा सा ग्लास ले लेना, उसके अंदर जल ले लेना, ठीक है। और लकड़ी जो है, लकड़ी आपको जल के अंदर घुमा लेना है, ठीक है। किसी भी पात्र, आप किसी पात्र में जल लीजिए और उस लकड़ी को उस जल में आपको घुमा देना है, ठीक है। इसके अंदर आप एक चुटकी haldi भी डालेंगे। ध्यान रखना, haldi आपके जीवन के सौभाग्य को बढ़ाती है और ये जो लकड़ी है tulsiji की, आपकी बीमारियों को दूर करने वाली है। और इसी जल को, ये जल जो है बाल्टी के अंदर डाल दीजिए और पूरे जल में मिला दीजिए और इसी जल से आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए आपको स्नान करना है। आज करना चाहें तो आज कर लीजिए, नहीं तो कल आपको करना है। स्नान करने से आपके शरीर की समस्त बीमारियां दूर हो जाएगी। चर्म रोग जिनको होता है वो ये उपाय कर सकते हैं। शरीर में दाग दराज खुजली जिनको हो जाती है वो ये उपाय कर सकते हैं। शरीर की गंभीर से गंभीर बीमारियां भी होगी ना तो वो इस उपाय से दूर हो जाएगी। adhik mass में ये उपाय करना है, वो भी ekadashi के दिन, आज या तो कल आपको करना है। देखो, haldi जो होगी वो आपके सौभाग्य में वृद्धि करेगी। अगर आपके जीवन में दुर्भाग्य बहुत ज़्यादा है तो आपको ये haldi वाला उपाय करना है। तो ये जो उपाय है विशेषकर बीमारियों को खत्म करने के लिए है। देखो, आज के इस पूरे वीडियो में जो हम तीन महा उपाय और बताएंगे वो आपकी समस्त परेशानियों को दूर कर देगा। देखिए, tulsi जी की लकड़ी वाला ये जो उपाय है हमने आपको विस्तार से बता दिया, ठीक है। अब दूसरा जो उपाय है वो भी बहुत ज़्यादा खास है। देखो, अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मक शक्तियाँ हैं, बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है, यानी कि घर में बहुत ज़्यादा क्लेश होता है, घर में कोई भी एक दूसरे से ढंग से बात नहीं करता है, बच्चे बड़ों से बात नहीं करते हैं, बच्चे बड़े जो हैं वो चिड़चिड़ करते हैं, बच्चे जो हैं चिड़चिड़ करते हैं, कुछ भी बात कहने जाओ तो और उल्टा बोलने लगते हैं। ऐसी समस्या आजकल हर घर में हो रही है, हर घर में परेशानियां बहुत ज़्यादा हो रही है, चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा हो रहा है, इससे घर में क्लेश उत्पन्न होता है। तो देखो, अगर आपके घर में भी ऐसी समस्या है तो आज का ये उपाय आपको करना है। समझना, एक तांबे का पात्र लेना, ठीक है। तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल आपको मिलाना है, ठीक है। पूरा जल भर देना। और अब आपको क्या करना है, एक चुटकी haldi उस तांबे के पात्र के जल के अंदर आपको डाल देनी है, ठीक है। अब आप आपके घर में जहाँ कहीं भी tulsiji है वहाँ की मिट्टी, एक चुटकी मिट्टी इस जल के पात्र के अंदर आपको डाल देनी है। जब आप एक चुटकी मिट्टी जल के पात्र के अंदर डालेंगे तो विशेष इस बात का ध्यान रखना, जो tulsiji हैं उनको स्पर्श नहीं करना है। मिट्टी आप ले सकते हैं tulsiji के गमले की, लेकिन tulsiji को स्पर्श आज भूल करके भी आपको नहीं करना है, ठीक है। मंदिर में अगर आपके यहाँ पर tulsiji है तो मंदिर से आप tulsiji की जो मिट्टी है वो लेकर के आ जाएं और इस पात्र के अंदर आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए आपको डाल देनी है। अब इस जल का छिड़काव पूरे घर में करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए।
आज के दिन एकादशी के दिन आप haldi मिश्रित जल, tulsiji की मिट्टी मिश्रित जल से अगर आप आपके घर में छिड़काव करते हैं भगवान वासुदेव का नाम लेकर के, तो आपके घर की सारी नेगेटिव एनर्जी जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, वो ख़त्म हो जाती है। तो आपको ये पूरा छिड़काव हर घर में आ, ये उपाय होना चाहिए। हर घर के दीवारों पर इसका छिड़काव करना चाहिए, जहाँ पर आपके बच्चे सोते हैं वहाँ पर इसका छिड़काव करना है, पलंग पर नहीं करना है, ध्यान रखना, दीवारों पर करना है, ठीक है। और आपके पति जहाँ पर भी शयन करते हैं उस कमरे में आपको इसका छिड़काव करना चाहिए। वॉशरूम को छोड़ करके पूरे घर में इसका छिड़काव करें, ध्यान रखना ज़्यादा जल मत लेना। अगर ये जल आपका बच जाता है किसी भी खाली जगह आप डाल करके आ जाना अगले दिन, ठीक है। ये उपाय आपको करना है एकादशी के दिन सुबह से लेकर के रात्रि तक, जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। मुख्य द्वार पर भी इसका छिड़काव करना है। तो विशेष ये उपाय बहुत ही सुंदर सा था, तो ये उपाय भी आपको कल के दिन करना है या तो आज के दिन भी आप कर सकते हैं। देखिए अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। ये तीसरा उपाय भी आपकी मनोकामना पूर्ति के लिए है। यदि आपकी मनोकामना कई दिनों से अधूरी है तो आपको ये उपाय करना चाहिए। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। देखो इस उपाय को करने के लिए क्या-क्या सामग्री लेनी है पहले ये समझ लीजिए। आपको लेना है सफ़ेद फूल, ठीक, ठीक है, 5 सफ़ेद फूल लेकर के आएंगे। केतकी के फूल नहीं चढ़ते हैं तो विशेष ध्यान रखना, सफ़ेद फूल कोई से भी होंगे चलेगा, बस केतकी के फूल को छोड़ करके। अब आपको लेना है एक धुरवा घास। अब धुरवा घास में भी प्रमाण क्या दिया है पूज्य गुरुदेव ने जो बताया था कि धुरवा घास के अंदर 3 गांठ होनी चाहिए। देखो ये स्केच में, स्केच पेन से कर रहा हूँ मैं, एक ये लाल रंग का ये जो डंडा है ये धुरवा है, ठीक है। इसमें बीच में ये जो डॉट है ना, 3 डॉट, जैसे वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, ये 3 डॉट होने चाहिए, मतलब ढूंढ होनी चाहिए और इसमें से पत्तियां निकलनी चाहिए। कितनी भी पत्ती निकले उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसमें पत्तियां निकलनी चाहिए। इस प्रकार से 3 गांठ उसके अंदर होनी चाहिए। वैसा एक धुरवा घास आपको लेकर के आना है। आगे आपको बात समझ में। अब साथ में लेना है सात, सेवन, आपको क्या लेना है, चावल के दाने, 7 चावल के दाने, एक धुरवा घास और 5 सफ़ेद पुष्प लेकर के साथ में एक तांबे के पात्र के अंदर जल लेना और ये तीनों सामग्री लेकर के भगवान शिव के मंदिर में आपको जाना है। अब आपको क्या करना है, इस तांबे के पात्र के अंदर 7 चावल के दाने डाल देना है, 5 सफ़ेद फूल डाल देना है और एक दुर्वा घास डाल देनी है। और उसके बाद महादेव के शिवलिंग के ऊपर आपको ये पूरा जल आपको अर्पित करना है। आपका जो मुख होगा वो नॉर्थ डायरेक्शन में रखना, यानी कि उत्तर दिशा की तरफ रखोगे और महादेव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। यकीन मानिए आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए अर्पित करेंगे, आपके जीवन की समस्त समस्याएं जो है वो दूर हो जाएगी और आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको मन में रखनी है और महादेव से कहनी है और ये जल आपको अर्पित करते जाना है। जो भी इच्छा होगी वो परिपूर्ण होगी, जो भी परेशानियां होगी वो सब दूर हो जाएगी। तो बहुत ही प्यारा सा उपाय था, तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं। देखिए अब हम आखिरी उपाय के बारे में हम बात करते हैं, चौथा उपाय जो कि आपको करना है एकादशी के दिन, शुक्रवार या तो शनिवार, दोनों दिन में से जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं।
एक स्टील का पात्र लेना, ठीक है। ये उपाय विशेषकर बीमार व्यक्तियों के लिए, जो भी घर में बीमार है वो ये उपाय करेगा, ठीक है। अगर वो नहीं कर सकता तो घर का कोई भी व्यक्ति उसके निमित्त ये उपाय कर सकता है। बहुत ही प्यारा सा उपाय है, सरल सा उपाय है, समझना। एक स्टील का पात्र लेना, उसके अंदर शुद्ध जल भरना, उसके अंदर 2 चम्मच कच्चा दूध डालना और उसे मिला देना, ठीक है। अब ये कच्चा दूध मिश्रित जल आपको एकादशी के दिन अवधूतेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आपको ये शमी के वृक्ष की जड़ में आपको अर्पित करना है। जो भी बीमार व्यक्ति हो तो उस बीमार व्यक्ति के हाथ से इस कलश को स्पर्श करवा देना और इसके बाद कोई दूसरा व्यक्ति जा करके अवधूतेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए ये जल जो है वो शमी के वृक्ष की जड़ में अगर अर्पित करता है तो उस व्यक्ति के शरीर के सारी बीमारियां जो हैं, कष्ट जो हैं वो कम होते हैं और धीरे-धीरे वो समाप्त हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आपकी बीमारियां जो हैं, अगर ब-, बड़ी से बड़ी बीमारी भी होगी ना तो वो भी दूर हो जाएगी। तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं। तो देखो, आज के इस पूरे वीडियो में हमने आपको 4 विशेष महा उपाय बताए हैं जो कि आपको 11 या तो 12 दोनों दिन में से जब आपकी इच्छा हो आप कर सकते हैं। बहुत ही प्यारे से दिन है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।